हम जानते हैं कि प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है। प्रकाश हमें प्राकृतिक स्रोतों से और मानव निर्मित स्रोतों से प्राप्त होता है। प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत क्या है? सूर्य, तारे और आग, ये सब प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत हैं। मानव निर्मित प्रकाश के स्रोत कौन से हैं? वे हैं विद्युत बल्ब, मोमबत्ती। चलिए अब हम इस टॉर्च से दीवार को प्रकाशित करते हैं। हम दीवार पर प्रकाश पुंज देख सकते हैं, लेकिन टॉर्च से दीवार तक प्रकाश का पथ किस प्रकार का है? हमें प्रकाश का कोई पथ नहीं दिख रहा है। क्यों ना अब हम इस पेन को प्रकाश के रास्ते पर थोड़ी-थोड़ी दूरी पर रखें ताकि हम ये जान सके कि क्या वाकई यहाँ पर प्रकाश है या नहीं। जी हाँ, हमने जहां-जहां पेन रखा हमने देखा कि वहां-वहां प्रकाश मौजूद था। टॉर्च के प्रकाश के कारण पेन का कुछ हिस्सा चमक उठा है। यदि हम कमरे में थोड़ा धुआँ कर दे तो हम प्रकाश का पूरा पथ आसानी से देख पाएँगे। ये वही पथ या रास्ता है जिससे होते हुए प्रकाश दीवार तक पहुँचता है। धुएँ के छोटे कणों से प्रकाश टकराता है और परावर्तित होता है और हमारी आँखों में परिलक्षित होता है। इसी प्रकार से हम वस्तुओं को देख पाते हैं। अब अलग-अलग वस्तुओं को टॉर्च और दीवार के बीच में पकड़कर देखें, जैसे कांच, खिलौने वाली कार, डस्टर इत्यादि। प्रकाश कांच से गुजर सकता है, अतः हम कांच को पारदर्शी वस्तु कहेंगे। खिलौने वाली कार या डस्टर प्रकाश को गुजरने नहीं देती, अतः हम इन्हें अपारदर्शी वस्तुएँ कहेंगे। जब प्रकाश किसी अपारदर्शी वस्तु पर पड़ता है तब वह उस वस्तु की परछाई बनता है। परछाई के बारे में हम अपने अगले भाग में बात करेंगे। सूर्य प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत है। पृथ्वी पर पहुँचने से पहले सूर्य प्रकाश को एक लंबी दूरी तय करनी पड़ती है। पृथ्वी के वातावरण में प्रवेश करने से पहले सूर्य प्रकाश को निर्वात के माध्यम से अपनी यात्रा करनी पड़ती है। क्या आप जानते हैं पृथ्वी के वातावरण में क्या-क्या शामिल होता है? पृथ्वी के वातावरण में अनेक प्रकार के वायु और अन्य सूक्ष्म कण होते हैं। सूर्य से पृथ्वी तक की अपनी यात्रा के दौरान सूर्य प्रकाश इन्हीं कणों से परावर्तित होता है, या आसान शब्दों में कहें टकराता है। इन छोटे कणों से टकराकर सूर्य प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। हमने कांच के प्रिज्म के जरिए इस बात को जाना है कि सफेद रंग का प्रकाश सारे यानी सात रंगों का मिश्रण है।
जब सूर्य प्रकाश किसी कण से टकराता है, तब प्रकीर्णन के कारण नीला प्रकाश सर्वाधिक मात्रा में फैलता है। इसी कारण हमें आकाश नीले रंग का दिखाई देता है। चलिए, अब एक प्रयोग करके देखते हैं। जब हम ये अगरबत्ती जलाएँगे तो बहुत सारा धुआँ होगा। इसमें वे ही कण मौजूद हैं जो पृथ्वी के वातावरण में मौजूद होते हैं। हम इस धुएँ में नीले रंग की प्रकाश की धारा देख पाएँगे। ये आकाश के रंग से मेल खाती है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इन छोटे कणों के कारण नीले रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन हो रहा है। जब सूर्य से प्रकाश आता है, ये सारी प्रकाश की तरंगे, जिनकी तरंग लंबाई भी अलग अलग होती हैं, वे खाली अवकाश से होकर गुजरती हैं। पूर्व की कक्षाओं में हमने ध्वनि के तरंगों के बारे में अध्ययन किया था। प्रकाश भी एक प्रकार की तरंग ही है। प्रकाश की तरंगों को हम दो प्रकारों में वर्गीकृत करते हैं, गोचर प्रकाश तरंगे और अगोचर प्रकाश तरंगे, अर्थात दिखने वाली तरंगे और न दिखने वाली तरंगे। अंतर को नापने के लिए हम लंबाई का उपयोग करते हैं। जैसे हम कहते हैं कि ये पेंसिल 15 सेंटीमीटर लंबी है। इस पेंसिल के आयामों को हम लंबाई द्वारा बता सकते हैं। ठीक उसी प्रकार तरंगों के आयामों को बताने के लिए तरंग दैर्ध्य अर्थात वेब की लंबाई का इस्तेमाल होता है। जब वे पृथ्वी के वातावरण में पहुँचती हैं, तब वे हवा में मौजूद कण जैसे धूलि के कण, पानी की बूंदें या फिर बर्फ़ के कणों के संपर्क में आती हैं। चूँकि दृश्यमान प्रकाश तरंगों का आकार बड़ा ही सूक्ष्म होता है, इसलिए वे गैस के महीन अणु जो हवा में होते हैं, उनके भी संपर्क में आती है। जिस प्रकार कभी किसी बड़ी भारी भीड़ में हम एक दूसरे से टकराते हैं और एकदम से दूसरी ही दिशा में गिर पड़ते हैं, ठीक उसी प्रकार प्रकाश की तरंगे भी इन कणों से टकराती हैं। जब प्रकाश की तरंगे इस प्रकार भिन्न भिन्न दिशाओं में परावर्तित होती हैं, हम कहते हैं कि प्रकाश का संकीर्णन हुआ है। प्रकाश का संकीर्णन प्रकाश की तरंग लंबाई की अपेक्षा कणों के आकार पर पूर्ण रूप से निर्भर होता है। वे कण जो प्रकाश के तरंग दैर्ध्य से छोटे होते हैं, वे लाल प्रकाश की अपेक्षा नीले प्रकाश का संकीर्णन अधिक सशक्तता से करते हैं। इसी कारण हमारे पृथ्वी के वातावरण को तैयार करने वाले गैस के सूक्ष्म अणु सूर्य प्रकाश में से नीले भाग या नीले प्रकाश का संकीर्णन सारी दिशाओं में करते हैं, जिसके कारण हमें आकाश नीला दिखाई देता है।
प्रकाश की दृश्यमान सीमा में वातावरणीय गैसों के अणुओं द्वारा लाल प्रकाश का संकीर्णन बहुत कम मात्रा में होता है। सूर्योदय या फिर सूर्यास्त के समय सूर्य प्रकाश हमारी आँखों तक पहुँचने के लिए वातावरण से एक लंबी दूरी तय करता है, जिसके कारण नीला प्रकाश ज़्यादातर हट जाता है और अधिकांश रूप से लाल और पीला प्रकाश ही बच जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप सूर्य प्रकाश अब नारंगी और लाल रंग का दिखना शुरू हो जाता है, जो बादलों से या फिर अन्य वस्तुओं से परावर्तित होकर एक रंगीन सूर्योदय या सूर्यास्त का नज़ारा निर्माण करता है। इस प्रभाव को देखने के लिए चलिए हम एक और प्रयोग करते हैं। हम इस स्वच्छ कांच की बोतल को इस टॉर्च पर रखेंगे। हम टॉर्च से निकलता हुआ सफ़ेद प्रकाश देख सकते हैं। जब हम पानी में थोड़ा दूध मिलाते हैं, तब वो दुधिया बन जाता है। दूध में जो सूक्ष्म कण होते हैं, वे वातावरण में मौजूद कणों की तरह होते हैं। हम बोतल के किनारों पर नीले रंग की आभा देख सकते हैं। सारांश, प्रकाश भी ऊर्जा का एक स्वरूप है। हमने प्रकाश के नैसर्गिक और कृत्रिम स्रोतों के बारे में जानकारी प्राप्त की। जिन वस्तुओं में से प्रकाश जा सकता है, उन वस्तुओं को पारदर्शी कहते हैं। जो वस्तुएँ प्रकाश रोकती है, उन्हें अपारदर्शी वस्तु कहा जाता है। पारभासी वस्तुओं में से प्रकाश अंशतः ही जा पाता है, लेकिन ये प्रकाश दूसरी ओर की वस्तु ठीक तरीके से नहीं देख पाती है। हमने प्रकाश के संकीर्णन के बारे में बात की और यह भी जाना कि भिन्न भिन्न समय पर आकाश के निश्चित करने हेतु वह क्या भूमिका निभाता है। इन्हीं कृतियों को विभिन्न तरीकों से आप भी करके देखें और अपने दोस्तों के साथ परिणामों के बारे में चर्चा करें।